आज मैं लाई हूँ एक नवरात्रि व्रत स्पेशल रेसिपी। कुट्टू और सिंघाड़े से बने ये चिल्ले बहुत ही टेस्टी लगते हैं, जिसे सर्व किया जाता है ये स्पेशल आलू की सब्जी के साथ। आलू की सब्जी की रेसिपी मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है, मैं लिंक यहाँ पे ज़रूर मेंशन कर दूंगी। नवरात्रों में बनाइए ये कुट्टू सिंघाड़े के स्पेशल चिल्ले, जो कि ना सिर्फ हेल्दी है पर टेस्टी भी। चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। इसे बनाने के लिए एक बड़ा बाउल लेंगे और इसमें ऐड करेंगे डेढ़ सौ ग्राम singhare ka aata, डेढ़ सौ ग्राम ही kuttu ka aata. मैं यहाँ पे यहाँ पे जो क्वांटिटी मैंने बताई है वो तीन लोगों के हिसाब से बताई है। आधा टीस्पून kali mirch पाउडर मैंने यहाँ ऐड किया है, एक टीस्पून sendha namak, क्योंकि ये व्रत स्पेशल है तो sendha namak ही यूज़ होता है। अब ना धीरे धीरे करके पानी ऐड करेंगे और एक ऐसा बैटर बनाएंगे जिसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होगी और ना ही पतली होगी। मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर बनाना है। आप चाहें तो हाथ से भी इस मिक्सचर को घोल सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें लम्स ना पड़े, गांठें ना पड़े। कुट्टू और सिंघाड़े का ये जो चिल्ला है बहुत ही हेल्दी होता है। कुट्टू का आटा गर्म होता है और सिंघाड़े का जो होता है वो ठंडा होता है। कुछ लोग सिर्फ कुट्टू का चिल्ला भी बनाते हैं, उसका भी सेम पैटर्न है। कंसिस्टेंसी ना पतली ना गाढ़ी। जब अच्छे से ये मिक्सचर को फेंट लें तो इसमें ऐड करेंगे तीखेपन के लिए दो चॉप की हुई hari mirch. आप इसमें फ्लेवर के लिए छोटा सा टुकड़ा अदरक का कस के भी ऐड कर सकते हैं। अगर इसे आप दही के साथ खाना चाहते हैं तो एक छोटा आलू कस के भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। खूब सारा चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड कीजिए और इसे मिक्स कीजिए और रेडी है ये आपका बैटर। अब नॉन स्टिक पैन ही लीजिएगा, मीडियम फ्लेम पर इसे गर्म कर लीजिए और इस पर डालिए एक करछी बैटर और इसे कुछ इस तरीके से फैलाना है राउंड करके, ताकि जो ये बैटर है यूनिफॉर्मली अच्छे से फैल जाए। ज़्यादा मोटा नहीं रखना है इसे। और इसके चारों तरफ मैंने घी डाला है, आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे। जैसे ही आप देखिए चिल्ले के ऊपर जो कच्चापन है वो हट गया है तो पलटे से पलट देंगे और फिर घी ऐड करेंगे और पलटे से हल्का हल्का प्रेशर करके इसे सेक लेंगे। इसे दोनों तरफ से क्रिस्प होने तक सेक लेंगे और जैसे ही ये क्रिस्प हो जाए फ्लेम ऑफ कर देंगे और आपका चिल्ला रेडी है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें आलू की सब्जी के साथ। ये व्रत स्पेशल रेसिपी है, पर ऐसा नहीं है कि व्रत में बनाते हैं तो आप वैसे नहीं बना सकते। कुट्टू के चिल्ले ये बहुत टेस्टी लगते हैं, तो ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया टेस्टी हेल्दी recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.